Hello everyone, देखे question number second of exercise 1.1 देखो इस question में क्या करता है? करता है show that any positive odd integer is of form 6q plus 1 और 6q plus 3 और 6q plus 5 and where q is some integer? ठीक है इतनी बात अब देखो दरा solution में चलते हैं हम देखो ये actually में क्या कह रहा है आपके पास कि कोई भी एक positive odd integer दिया हुआ है जो कि इस form में होगा हमेशा 6q plus 1, 6q plus 3, 6q plus 5 ठीक है तो आप खुछ सोचो ये जो form दिया हुई है, ये कैसी दिया है? ऐसा ये कुछ देख कैसा न लगता है Euclid division लेमा में हमने कुछ किया था ऐसा ठीक है? तो वहीं से कुछ ना कुछ होगा तो सबसे पहले तो आप ये जो positive odd integer दिया हुआ है, इसको let कर लो ठीक है? let कर लेते हैं हम let a, b, any, positive odd integer क्या है ये odd integer? clear हमने खुछ से माल गया और अगर आपको Euclid division लेमा याद हो, वह ऐसे था a is equal to me bq plus r अब ये bq plus r में देखो तेरा, ये 6q plus 1 ऐसा कुछ compare हो रहा है तो b कितना है यहाँ? 6 है, कितना है? 6 यहाँ पर हम लिखेंगे b कितना है? 6 है and b equal to 6 अब क्या करो आप? now apply Euclid division lemma या फिर algorithm भी लिख सकते हो, क्योंकि number और steps आएंगे हमारे पास algorithm भी लिख सकते हो आप ठीक है? तो देखो ये था हमारे पास ये क्या होता था यहाँ पर? dividend ये divisor, quotient, plus remainder और r की कुछ condition दी r की क्या condition दी? कि ये greater than या equal to 0 हो सकता है और less than हमेशा किस के रहेगा? b के रहेगा तो अगर ये चीज हम apply करें, a तो हो गया यहाँ positive word integer, a equal to b कितना है? 6 है, q हमने मान लिया, ऐसे ही, ठीक है? क्योंकि उसने रख रख है where q is sum integer, तो q ही रहने देते हैं इसको ठीक है? और r अब r यहाँ लिख देता हूँ मैं, ऐसे ही ठीक है? अब देखो ये condition चलेगी r ये हमारे पास greater than or equal to 0 और less than or equal to kis के रहेगा? 6 के रहेगा, क्यों? क्योंकि ये कितना है b यहाँ पर? 6 था, तो ये 6 आगया यहाँ पर, समझ रो? तो इसका मतलब अब जो r की जो values होंगी आपके पास, वो क्या-क्या values हो सकती है, देखो, r की according हमारे पास a क्या-क्या आ सकता है देखो, अगर इसके according हम देखें, तो a हमारे पास, अगर r equal to हम 0 put करते हैं तो ये कितना आ जाएगा? 6 q plus 0 ठीक है, तो 6 q रहेगा दूसरा क्या आ सकता है? 6 q plus 1 आ सकता है और 6 q plus 2 और जब 3 put करेंगे इसमें, तो कितना आ जाएगा ये? a is equal to 6 q plus 3, a is equal to 6 q plus 4 and a equal to 6 q plus 5 ये terms आ गए हमारे पास तो a की ठीक है, लेकिन उसने तो हमें क्या चीज़ बोली थी? कि ये ही form में होता है, 6 q plus 1, 6 q plus 3 और 6 q plus 5 मतलब ये वाली एक ये term, एक ये term और एक ये term तो वो सही है, वो सही क्यों है? देखो जरा, उसने हमें बोला था a b यह नी, positive odd integer और ये आपके पास odd even सबके लिए आगया समझ रहे इतनी बात, ये देखो जरा ये even number है, even number कैसे है, देखो माल लो, ये q1 है, ठीक है, तो 6 into 1 6 होगा, माल लो, मैंने वैसी rough काम दिखा रहा हूँ ये आपको तो माल लो, ये कितना होगा, 6 होगा 6 into 1, 6 plus 1, 7 होगा क्या ये odd नहीं आया, ये किसकी value बता रहा हूँ मैं a की value में आपर, ठीक है न ठीक है, अगला देखो, अगर 1 put करूँ में 6 into 1, 6 plus 3, 9 ये क्या है, odd है, इसलिए तो ये number आ रहा है इसलिए इसी form में ये, ठीक है दूसरा देखो, 6 into 1, 6 plus 4 कितना 10 ये even है, इसलिए include नहीं है 6 into 1, 6 plus 5, 11 ये भी क्या है, odd है, इसलिए include है बास समझे हो, ये 3 ही Q बोले उसने 6 Q plus 1, 6 Q plus 3, और 6 Q plus 5 क्योंकि वो ए क्या कह रहा है आपको कि positive odd integer होना चाहिए तो odd positive integer कौन से है, ये ही वले हैं हमारे बास ये देखो, आप odd ये वे 3 values मिल रही है अच्छा, आप कहोगे कि Q 1 ही चू लिया आप जो मज़ी ले लो, आप 2 का लेके चल दो 6 to the 12, even है 6 to the 12 plus 1, 13, odd है 6 to the 12 plus 2, 14, even है 6 into 2, 12 plus 3, 15, odd है 6 into 2, 12 plus 4, 16, क्या है, even है 6 into 2, 6 to the 12 plus 5, 17, क्या है, odd है बास समझ रहो ये नहीं तो ये चीज़ आप समझ रहो, क्यों इन 3 के बारे में ही बताया ठीक है, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे अब तो क्या है हमारे पास A, B, ऐनी positive, odd integer है क्या है, odd integer So, it is in the form कौन सी form में होगा, सिरफ ये 6Q plus 1, 6Q plus 3 या फिर 6Q plus 5 में ही हो सकता है इतनी बात क्लियर है, बताओ, question समझ में आया ठीक है, ये चीज़ कर लोगे, अब मैं बताता हूँ कि ये चीज़ ये कह क्या रहा था, कि odd positive in t दे रहोंगे तो होगा क्या, ये इसको roughly समझ दो मान लो, ये 7 number था, ठीक है, ए क्या है, 7 है मान लो, ये 7 है, ठीक है, 7 है, और divisor क्या है, इसका 6 है, ठीक है, ये 6 मान लोगे, ठीक है, अब इसको divide करते हैं, ठीक है, 6, 1 था, 6, कितना remainder आया, 1, तो 1 remainder, तो देखो, 6, इसको ऐसे लिख सकते हैं, 7 is equal to, देखो, question यहीं खतम हो चुक है आपका, ये मैंसे वैसी आपको ये ये हमेशा ऐसे ही आएगा, बतलब और positive integer कोई भी हो आपके बास, ठीक है, अगर आप उसको 6 से divide करते हो, तो हमेशा remainder क्या बचेगा, 1 बचेगा, 3 बचेगा, या 5 बचेगा, और कोई remainder आई नहीं सकता, ये बात है, समझे रहो ये शीच, ठीक है, अब देखो ज़रा, जैसे 4 भी कुछ कर लेते हैं, हम जैसे, मान लो, 9 लेते हैं, 9 को करो, divide 6 को, 6 से, 6 बंदा, 6, कितना बचा रिमेंडर, 3, तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो, 9 equal to में, 6, Q, जैसे 1 है यहाँ, तो Q plus remainder कितना है, 3, तो देख रो, remainder क्या रहा है, 3 आ रहा है हमेशा, समझे रहो ये बार, या नहीं, ठीक है, ऐसे ही, आप 11 को ले दो, 11 को कर लो, 6 से divide, 6, 1 is a 6, कितना बचेगा यहाँ से, यह remainder 5, तो इसको भी कैसे लिख सकते हो, 11 equal to में, 6, Q, 1 है, तो Q रहने देता हूँ, इसको plus 5, देख लो, यही आ रहा है, ठीक है, अब ऐसा नहीं है कि, कोई odd number आएंगे, तो तो remainder मेंशा यही बचेंगे, जैसे एक और number ले लो, आप माल लो, अगला number odd में क्या आता है, 13 आता है, इसको divide करके देख लो, 6 से, 6 to the 12, कितना remainder आया, 1, इसको कैसे लिखूँगा मैं, 13 is equal to में, 6 into Q, जैसे 2 है यहाँ पर, तो यह Q plus 1, देख लो, यह 1 ही आ रहा है ना हमेश 6 से divide करो, 6 to the 12, और कितना बचा यह, 3, अब देखलो remainder 3 है, तो इसको मैं किस form में लिख सकता हूँ, 15 is equal to में, 6 into में यह Q, और plus कितना है हमर पास है, 3, तो 6 Q plus 3 हो रहा है, मान रहो यह बात, समझ रहो यह बात, ठीक है ना, तो हमेशा क्या हा रहा remainder, 1, 3 और 5, लेकिन किसके ल और यहाँ वो लिख देता, 6 Q, और 6 Q plus 2, और 6 Q plus 4, तो आप किनको लेते सिरफ, इनको लेते फिर, 6 Q अले को, 6 Q plus 2 को, 6 Q plus 4 को, करना है यह सारा question, बस यहाँ पर यह change बाता, कि A, B, any positive even integer, so that it is in the form of 6 Q, 6 Q plus 2, 6 Q plus 4, समझ रहों, questions को, ठीक है, तो यह इस तरीके से आपके बास ठीक है, और अगर even word होता ही ना यहाँ, सिद्धा वो लिखता, show that any positive integer is of the form of, फिर वो यहाँ से लिखता, 6 Q, 6 Q plus 1, 6 Q plus 2, 6 Q plus 3, 6 Q plus 4, 6 Q plus 5, ऐसे लिखता, तो फिर क्या था, यह सारी आ गए थे, फिर तो हमारे बास कोई दिक्कत थी, हम सारे लिख रहेते हैं, numbers, समझ रहों बहुत ही simple question है और बहुत ज्यादा important भी है, ठीक है, इस तरहें के question में बहुत बार paper में पूछे जाते हैं आप से, ठीक है, okay, thank you